हालांकि पीपल वृक्ष घर में नहीं लगाते हैं, लेकिन पारस पीपल, वापस बोल रहा हूं मैं, पारस पीपल एक ऐसा पीपल का पौधा है कि यह घर की सीमाओं के भीतर लगाया जा सकता है और प्रत्येक व्यक्ति इसे अपने घर की सीमा के भीतर लगा सकता है। विशेष रूप से जो शिक्षाविद है, चाहे स्टूडेंट्स है, टीचर्स है, एडवोकेट्स है, जो शिक्षा से सीधे सीधे संबंध रखते हैं, वे अपने घर की सीमा में पारस पीपल अवश्य लगाए। इसके अलावा ऐसे व्यक्ति जो अपनी संतान से किसी भी कारण से परेशान हैं, दुखी है, पीड़ित है, ऐसे व्यक्तियों को भी पारस पीपल घर की सीमा के भीतर लगाना चाहिए। ऐसे व्यक्ति जो वेद पाठी ब्राह्मण हैं, ऐसे व्यक्तियों को भी पारस पीपल घर की सीमा के भीतर लगाना चाहिए। अब सवाल यह आता है कि घर की सीमा में यदि इसे लगाया जाता है तो किस दिशा में पारस पीपल को लगाया जाए। पारस पीपल हमेशा पश्चिम दिशा में ही लगाना चाहिए। कभी भी इसे उत्तर या पूर्व या ईशान कोण में अपने घर की सीमा में नहीं लगाना चाहिए। पारस पीपल को नित्य प्रतिदिन जल सींचना बहुत ही शुभकारी होता है। इसके अलावा जो पंडित या ब्राह्मण है, वह यदि वेदों का अध्ययन करता है पारस पीपल के पास बैठकर, वह अति उत्तम होता है। जो विद्यार्थी है, स्टूडेंट्स है, जो कंपटीशन की तैयारी करते हैं, जो अपने ब्रेन को अधिक से अधिक काम में लेते हैं, जैसे एडवोकेट्स है, इंजीनियर्स है, डॉक्टर्स है, इन लोगों को भी अपने विषय से संबंधित अध्ययन पारस पीपल के पास बैठकर करने से बहुत लाभ मिलता है। पारस पीपल से vastu दोष भी दूर होते हैं। मुझे उम्मीद है कि पारस पीपल की यह महिमा आपके समझ में आ गई होगी। फिर मैं सारांश में बता ही देता हूँ कि व्यक्ति अपने घर की सीमा के भीतर पश्चिम दिशा में पारस पीपल लगाए। पारस पीपल को नित्य प्रतिदिन जल सींचे। पारस पीपल के पास बैठकर वेद वेदों का अध्ययन करे। पारस पीपल के पास में बैठकर स्टूडेंट्स अपना अध्ययन करे। ये सब कार्य बड़े ही शुभकारी, लाभकारी होते हैं। संतान पक्ष से जो पीड़ित व्यक्ति है वे नित्य प्रतिदिन पारस पीपल को जल सींचे और साय समय उस पर दीपक भी जरूर लगाना चाहिए। जय श्री कृष्ण।